बच्चों, अगर आप नवोदय विद्यालय में जाना चाहते हैं, नवोदय विद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं, पढ़ाई करना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए खुशखबरी है। क्लास नाइन्थ के लिए नवोदय विद्यालय में लेटरल एंट्री होती है कुछ बच्चों की, और उसके लिए फॉर्म जारी कर, किए जा चुके हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आपका सपना ये पूरा हो सकता है नवोदय में जाने का, कैसे आप फॉर्म भर सकते हैं। ध्यान से देखिएगा लास्ट तक वीडियो में, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा सारी चीज़ें कि कैसे आपको फॉर्म भरना है, क्या गलतियां नहीं करनी है। तो ये जो वेबसाइट आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हो, ये है नवोदय विद्यालय का फॉर्म। बस एक पेज का फॉर्म है, बहुत ही सिंपल सा फॉर्म है। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे भरना है, लेकिन उससे पहले कुछ ज़रूरी बातें जो आपको समझ लेनी चाहिए। सबसे पहले तो वेबसाइट जो है ऑफिशियल वेबसाइट है navodaya dot G O V dot in. कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो हमेशा इसी वेबसाइट पे विजिट किया कीजिए। मैं आपको एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, N A V O D A Y A Navodaya dot G O V dot in. So this is the official website. आप कहीं भी किसी और वेबसाइट पे ना जाया करें, जब भी आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाती है, चाहे वो फॉर्म से रिलेटेड हो, चाहे आपको प्रोस्पेक्टस वगैरह डाउनलोड करना हो, चाहे नवोदय के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं, navodaya dot G O V dot in. Result वगैरह भी इसी पे जारी किए जाते हैं। तो जैसे ही मैंने इस वेबसाइट पर क्लिक किया, मतलब इस एड्रेस पे जैसे ही मैं गया, आपको ऊपर दो लिंक्स दिख रहे होंगे। पहला तो है क्लास नाइन्थ के लिए, क्लास नाइन्थ लेटरल एंट्री के एडमिशन के लिए फॉर्म है, and the second one is for class eleventh admission, class eleventh lateral admission. ठीक है, तो आपको अगर आप नाइन्थ के स्टूडेंट हो तो जाहिर सी बात है आपको, मतलब एट्थ के स्टूडेंट हैं, नाइन्थ में जाना चाहते हैं, नाइन्थ के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं, तो आपको पहले लिंक पे क्लिक करना है और जैसे ही आप पहले लिंक पे क्लिक करेंगे आप इस पेज पे आ जाएंगे। तो ये जो पेज है ये डेडिकेटेड पेज है फॉर्म भरने के लिए। तो उस लिंक से यानी कि navodaya dot G O V dot in वाले वेबसाइट से आप यहाँ पे आ चुके हो, जो कि है C B S E I T M S dot N S C dot in. तो ये भी ऑफिशियल वेबसाइट है, जो कि हमने ऑफिशियल लिंक पे ही क्लिक किया है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारे लिंक्स दिए हुए हैं फॉर्म भरने से रिगार्डिंग। पहला लिंक सबसे इंपॉर्टेंट लिंक है, जहाँ पे आप क्लिक करके फॉर्म भर सकते हो। देखिए लिखा हुआ है click here to register for class ninth lateral lateral entry admission 2024 and 25। तो इस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन अगर आपको प्रोस्पेक्टस वगैरह डाउनलोड करना है तो प्रोस्पेक्टर, प्रोस्पेक्टस आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। देखो ये रहा इन्फॉर्मेशन बुलेटिन, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और देख सकते हो कि आप एलिजिबल हो कि नहीं। तो मैंने प्रोस्पेक्टस डाउनलोड कर रखा है, मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें बता देता हूँ एलिजिबिलिटी से रिगार्डिंग, ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो। पहली बात तो ये देखो, ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन है, नवोदय विद्यालय की तरफ से जारी किया गया प्रोस्पेक्टर, प्रोस्पेक्टस है, जिसमें आपको नवोदय विद्यालय के बारे में दिया गया है, एलिजिबिलिटी के बारे में दिया गया है, सिलेबस के बारे में दिया गया है कि क्या सिलेबस होगा आपके एग्जाम का, पैटर्न क्या रहेगा, मीडियम क्या होगा, सब कुछ इसके इसमें बताया गया है। तो जो ज़रूरी चीज़ें हमारे लिए वो है सीट की अवेलेबिलिटी। तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं कि आपके डिस्ट्रिक्ट में सीट अवेलेबल है कि नहीं है। जैसे ये देखो, ये पूरा लिस्ट दिया गया है। तो मान लो कि मैं गोरखपुर का अगर सर्च करूँ तो यहाँ आप कंट्रोल एफ करके फाइंड आउट कर सकते हैं अपना डिस्ट्रिक्ट। तो मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ गोरखपुर, तो यहाँ स्क्रीन पर दिख रहा है, देखो गोरखपुर में कुल मिलाकर के 10 सीटें अवेलेबल हैं। 10 में से भी 10 में से भी ये कैटेगरी वाइज दिया हुआ है, रूरल के लिए कितना है, गर्ल के लिए कितना है, ओबीसी, एससी, एसटी के लिए कितना है, ये सारा कुछ बाइफर्केटेड दिया हुआ है। तो आप यहाँ से देख सकते हो कि आपके कैटेगरी में अवेलेबल है कि नहीं सीट। और अगर कैटेगरी में सीट अवेलेबल नहीं है तो कुछ सीटें ओपन भी हैं, तो उससे भी आप अप्लाई कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कि यहाँ पे जो है, अगर मैं राजस्थान के ये डूंगरपुर की बात करता हूँ तो यहाँ रूरल में 5 सीटें हैं, ठीक है, और ओबीसी में 4 सीटें और टोटल 6 सीटें। तो भाई अगर रूरल के लिए 5 हैं तो एक जो है ओपन से है, यानी कि एक शहरी क्षेत्र का बच्चा भी एक भर सकता है क्योंकि टोटल 6 हैं, ठीक है। तो कुछ सीटें ओपन भी होती हैं तो आप भर सकते हो, ऐसा नहीं है कि कैटेगरी वाइज ही केवल है, ओपन सीटें भी हैं तो आप उसके हिसाब से देख सकते हो। अब मैं कुछ एलिजिबिलिटी की बात कर लेता हूँ ताकि आप देख पाओ कि एलिजिबल हो कि नहीं। सबसे बड़ा एलिजिबिलिटी का क्राइटेरिया है, सबसे पहला क्राइटेरिया है वो तो डेट ऑफ बर्थ का है। तो डेट ऑफ बर्थ देखो ये लिखा हुआ है, अगर आप 1 मई 2009 से 31 जुलाई 2011 तक के बॉर्न हो, मतलब इनमें इनमें आप इनके इनके बीच की पैदाइश है आपकी, तो आप भर सकते हो, फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। दूसरी चीज़, अगर आप क्लास एट्थ में अभी पढ़ रहे हो और क्लास नाइन्थ में जाना चाहते हो तब आप फॉर्म भर सकते हो। मतलब एकेडमिक सेशन 2023 एंड 24 में, माने इस साल अभी जो सेशन चल रहा है उसमें आप क्लास एट्थ में गए हो, पढ़ रहे हो, तभी आप क्लास नाइन्थ का फॉर्म भर सकते हो, अन्यथा आप नहीं भर सकते हो। अगर क्लास नाइन्थ में ऑलरेडी पढ़ रहे हो या फिर क्लास एट्थ पास कर चुके हो तो फॉर्म नहीं भर सकते हो। तो ये दो चीज़ें ज़रूरी है, बाकी तो ठीक है, बाकी उतना ज़रूरी नहीं है, ये दो चीज़ें ज़रूरी है, ये दो चीज़ आप ध्यान में रखना। बाकी सीट की अवेलेबिलिटी एक बार देख लेना कि आपके डिस्ट्रिक्ट में सीट अवेलेबल है कि नहीं है। क्या चीज़, क्या क्या चीज़ें आपको आपके अपने साथ रखनी है, photograph, signature of the parent, signature of the candidate. इसका फॉर्मेट क्या होगा वो मैं बता दूंगा अभी आगे चल करके। अभी तो आप डेमो देख ही रहे हो, स्टेप बाय स्टेप पूरी पूरा वीडियो देखना, सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। तो फॉर्म भरने से पहले पूरा वीडियो ज़रूर देख लेना ताकि कोई गलती ना हो, ठीक। तो स्टार्ट करते हैं, सीधा फॉर्म भरना ही स्टार्ट करते हैं। बहुत हमने बातें कर ली इस बारे में, एक बार फॉर्म भरना स्टार्ट करेंगे उसके बाद आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। So I am clicking on the first link that is given here, click here to register for class 9th lateral entry admission 2024-25। तो इस पर जैसे ही मैंने क्लिक किया, इस पेज पे हम पहुंच चुके हैं, जहां पे सबसे पहले तो आपको अपना राज्य चुनना है। So let me select Uttar Pradesh, मैंने उत्तर प्रदेश चुन लिया। यहाँ डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे चुनना है आपको, तो मैं यहाँ पे गोरखपुर चुन लेता हूँ। तो एक मिनट, जी ओ आर ए, हाँ ये गोरखपुर आ गया। उसके बाद उम्मीदवार का नाम चुनना है। नाम चुनना क्या है, मतलब नाम भरना है, ठीक है। सो आदित्य, मैंने यहाँ आदित्य भर लिया। मोबाइल नंबर भरना है तो द्रोण स्कूल का मोबाइल नंबर 6260388361, ये मैंने यहाँ भर दिया। माता का नाम भरना है मान लो मैंने माता का नाम गीता देवी भर दिया और उसके बाद फिर पिता का नाम यहाँ भरना है, तो पिता का नाम लेट सपोज कि मैंने राघव भर दिया, ठीक है। और राष्ट्रीयता तो आप सबकी इंडियन ही होगी तो इंडियन ही बनना है। पहचान चिन्ह लिखना है, मैंने जैसे कहीं कटा पिटा हो, कहीं तिल हो, तो वो सब आपको लिख देना है। जैसे मैं लिखता हूँ cut mark on right elbow, यानी कि दाहिने एल्बो पे कट मार्क है, तो राइट एल्बो, आपका जो भी पहचान चिन्ह है लिख सकते हो, तो हर एक फॉर्म में पूछा जाता है, तो ये आपको पता ही होगा। जेंडर भर देना है तो मेल आप भर लो यहाँ से, मेल या फीमेल जो भी आप हो, ठीक है। यहाँ से कैटेगरी, कैटेगरी के बारे में बहुत विशेष बात ध्यान देनी है ये है कि ओबीसी का जो कैटेगरी है, जो बच्चे ओबीसी चुनना चाहते हैं वो ध्यान रखेंगे कि वो ओबीसी सेंट्रल लिस्ट वाली सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करेंगे। जब उनका एडमिशन होगा तो सर्टिफिकेट की जांच होती है, सर्टिफिकेट चेक होता है, वो सेंट्रल लिस्ट में आने चाहिए। अगर आपकी जाति, आपकी कम्युनिटी सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी के अंतर्गत आती है तभी आप ओबीसी चुने, वरना आपको जनरल से चुनना होगा, आपको जनरल से मतलब फॉर्म भरना होगा। तो लेट सपोज कि मैं ओबीसी ही चुन लेता हूँ यहाँ पे, और जैसे ही आप ओबीसी चुनोगे यहाँ देखो एक वार्निंग आ जाएगी कि NVS will accept OBC certificate as per central list only, तो इस बात का ध्यान रखना है आपको। पोस्टल एड्रेस कह रहा है तो मैं पोस्टल एड्रेस भी ऐसे ही डाल देता हूँ, गोरखपुर डाल देता हूँ, गोलघर गोरखपुर डाल देता हूँ, और आपको अपना पोस्टल एड्रेस यहाँ डाल देना है, ठीक है। और पिन कोड लेट सपोज सत्ताईस थ्री डबल जीरो वन, मैं ये पिन कोड मैंने डाल दिया। डिसेबिलिटी यहाँ पे चुनना है, यानी आप अगर विकलांग हैं तो विकलांगता का अगर परसेंटेज 40 से ज़्यादा है तभी वो एक्सेप्ट होगा। तो यहाँ पे अगर आपकी विकलांगता का परसेंटेज 40 से ज़्यादा है तभी आप यहाँ कुछ चुनेंगे, ऑर्थोपेडिक, विजुअल या हेयरिंग। ऑर्थोपेडिक मतलब कि कहीं जैसे कि हड्डी वड्डी में कुछ दिक्कत है, माने टांग खराब है, हाथ खराब है, तो आप ये चुन सकते हैं। विजुअल का मतलब ये हुआ कि आंखों से कम दिखता, नहीं दिखता। हेयरिंग का मतलब कान से संबंधित, तो ये आप चुन सकते हैं। यहाँ पे हमने नन चुन चूज़ किया है क्योंकि विकलांगता मैं सेलेक्ट नहीं कर रहा हूँ यहाँ पे। और रिलीजन आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, हिंदू, इस्लाम जो भी है यहाँ डाल सकते हैं। यहाँ पे डालना है एनुअल इनकम ऑफ पेरेंट, मतलब कि एनुअल इनकम, एनुअल कहने का मतलब कि साल भर का इनकम कितना है वो सर्टिफिकेट में होना चाहिए, मेंशन होना चाहिए। तो आप यहाँ से एनुअल इनकम चुन सकते हैं। लेट सपोज कि मैं पचास हज़ार डाल देता हूँ, ठीक है। आपका आप वही डालना जो सर्टिफिकेट में मेंशन होगा, जो इनकम सर्टिफिकेट बनता है ना उसमें रहता है, तो जो भी इनकम सर्टिफिकेट बना है उसके हिसाब से यहाँ पे डालना, क्योंकि फिर फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। अगर आप कोई भी गलती करोगे तो फालतू में फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और सिलेक्शन होने के बाद भी एडमिशन हो नहीं पाएगा, ठीक है। ये देखिए राज्य का नाम, तो अच्छा ये जो हमने ऊपर भरा वो पर्सनल डिटेल है, मतलब कैंडिडेट से रिलेटेड डिटेल है ये जो ऊपर हमने भरा भरा है। एक minute, select the district of residence, अच्छा तो रेसिडेंस का डिस्ट्रिक्ट भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ एक चीज़ छूट गया था, एक मिनट, हाँ तो रेसिडेंस का डिस्ट्रिक्ट भी मैंने सेलेक्ट कर लिया। ये वाला जो डिस्ट्रिक्ट हमने सेलेक्ट किया था, ये वाला, ये क्लास एट्थ में जहाँ बच्चा पढ़ रहा है वहाँ का डिस्ट्रिक्ट है, मतलब आपकी आपका स्कूल जहाँ पे लोकेटेड है। और यहाँ पे ध्यान दें आपकी जो स्कूल जहाँ लोकेटेड है और जिस डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हो दोनों सेम होना चाहिए, तभी आप एलिजिबल होगे। अगर आप इसको दूसरा सेलेक्ट करोगे तो देखो यहाँ पे वार्निंग आ जाएगी, the district of class eighth study and the residence should be same. तो यानी कि मुझको यहाँ पे गोरखपुरी सेलेक्ट करना पड़ेगा, दोनों जगह सेम डिस्ट्रिक्ट होना चाहिए।
ठीक है, तो दोनों जगह सेम डिस्ट्रिक्ट ही हो गया। अब वो ये जो डिटेल्स थी, ये सारी डिटेल्स, ये सारी पर्सनल डिटेल्स थी। यहाँ पे आपको स्कूल से रिलेटेड डिटेल भरना है, भरना है कि क्लास एट्थ में आपने कहाँ पढ़ाई की है। तो राज्य का नाम हो गया, जिले का नाम ऑलरेडी यहाँ पे फिल्ड अप आ रहा है क्योंकि हमने ऑलरेडी यहाँ पे भर दिया है। अब स्कूल का नाम आ रहा है, मैंने लिख दिया एबीसी पब्लिक स्कूल। आपके स्कूल का जो भी नाम है आप यहाँ लिख सकते हो। रिकॉग्नाइज्ड है कि नहीं है, तो रिकॉग्नाइज्ड स्कूल, जिन बच्चों का स्कूल रिकॉग्नाइज्ड है यानी कि मान्यता प्राप्त है, सिंपल शब्दों में मान्यता प्राप्त है वही भर सकते हैं। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सरकारी स्कूल हो। मान्यता प्राप्त कहने का मतलब कि वो यूपी बोर्ड से या फिर सीबीएसई से रिकॉग्नाइज्ड हो, है ना। तो ज़रूरी नहीं है कि ये सरकारी हो, गवर्नमेंट स्कूल ज़रूरी नहीं है, प्राइवेट स्कूल भी मान्यता प्राप्त होते हैं और अधिकतर होते ही हैं। तो आप एक बार अपने प्रिंसिपल से पूछ लीजिएगा। स्कूल की लोकेशन क्या है, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है अगर आप रूरल या मतलब रूरल कोटा का फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो। अगर आपका स्कूल रूरल एरिया में है तो आप रूरल सेलेक्ट करें, वरना आपको अर्बन सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप रूरल कोटा से फॉर्म भर रहे हो तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आपका स्कूल रूरल कोटा में ही हो, अगर मतलब रूरल एरिया में हो। अगर आपका स्कूल ग्रामीण एरिया में नहीं है, शहरी एरिया में है, तो आप इस कोटा का फायदा नहीं उठा पाओगे, पहली बात, ठीक है। तो ये ये इस बात से डिपेंड नहीं करता है कि आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आप शहर में रहते हो कि गांव में रहते हो, नहीं। ये जो रूरल और अर्बन कोटा डिसाइड होता है वो स्कूल से के रिलेशन में होता है। मतलब अगर स्कूल आपका रूरल एरिया में है तो आप रूरल ट्रीट किए जाओगे, अगर स्कूल आपका अर्बन एरिया में है तो आप अर्बन ट्रीट किया जाओगे। सिंपल सी बात है, है ना। जिस माध्यम से उम्मीदवार आठवीं कक्षा में अध्ययनरत है, मतलब आप अगर इंग्लिश मीडियम से पढ़ रहे हो तो इंग्लिश मीडियम चुनना चुनो, और हिंदी मीडियम से पढ़ रहे हो तो हिंदी मीडियम चुन लो। तो मैंने हिंदी मीडियम चुन लिया यहाँ पे, ठीक। अच्छा, ये इससे आप क्वेश्चन पेपर के मीडियम से कंफ्यूज मत होना, क्योंकि क्वेश्चन पेपर का मीडियम दोनों होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आता है क्वेश्चन पेपर, इसीलिए क्वेश्चन पेपर के मीडियम का सिलेक्शन का यहाँ पे कोई दिक्कत है नहीं। जब हम सिक्स का फॉर्म भरते हैं तो वहाँ पे चूज करने का ऑप्शन आता है कि किस मीडियम में एग्जाम देना चाहते हैं आप, लेकिन यहाँ पे कोई ऐसी दिक्कत है नहीं क्योंकि क्वेश्चन पेपर जो होगा वो दोनों ही मीडियम में होगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि month and year of joining of class eighth, मतलब क्लास एट्थ में कब एडमिशन लिया था आपने, तो 2023 अप्रैल यहाँ पे ठीक ठाक ही भरा हुआ है तो ठीक है। आप कब पास होगे, मतलब ये तो एग्जैक्टली नहीं पता है, लेकिन एक्सपेक्टेड दिया हुआ है कि मतलब कब आप पास हो सकते हो, आपके स्कूल में कैसे रहता है पासिंग का, मार्च में वो लोग पास करते हैं या अप्रैल में करते हैं, तो ये भी लगभग ठीक ठीक ही भरा है, तो इसको मैं ऐसे ही छोड़ दूंगा, ठीक है। ये चीज़ जो ये है ना अप्रैल 2023 लिखा हुआ है, इस चीज़ को आप अपने स्कूल के रजिस्टर से मिला लेना। अगर ये अलग है तो आप यहाँ पे अलग भरना, और बाकी ये वाला तो ऐसे ही छोड़ देना, सेकेंड वाला मार्च 2024 ही, ठीक है। बाकी ये अंडरटेकिंग बाय द पेरेंट है, यानी कि माता पिता के द्वारा शपथ पत्र है कि मतलब मैं जो भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे रहा हूँ या फिर दे रही हूँ मेरी जानकारी के अनुसार पूरी तरह से सत्य है। अगर इसमें कोई भी त्रुटि, कोई भी गलती पाई जाती है तो इस फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा, सिंपल सी बात है, ठीक। यहाँ पे कैंडिडेट का फोटो, अब ये चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि 10 से 100 के बी के बीच होना चाहिए और जेपीईजी या फिर जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। इसके ऊपर आप ट्यूटोरियल देख सकते हो यूट्यूब पे कि कैसे साइज़ को रिड्यूस किया जाता है, कैसे फोटो की साइज़ को रिड्यूस किया जाता है और कैसे फॉर्मेट चेंज किया जाता है। एक बार ट्यूटोरियल देख लेना, या फिर तमाम वेबसाइट्स भी हैं तो वेबसाइट पे जाकर के, किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट पे जाकर के आप वो साइज़ और क्या बोलते हैं फॉर्मेट चेंज कर सकते हो। ठीक है, तो मैंने ऑलरेडी उस फॉर्मेट में बना रखा है ताकि टाइम ना लगे। तो उम्मीदवार की फ़ोटो मैं यहाँ से चूज़ कर लेता हूँ। ये रहा फोटो, मैंने फ़ोटो सेलेक्ट किया और अपलोड कर दिया। ये रहा उम्मीदवार के हस्ताक्षर, तो मैंने हस्ताक्षर यानी कि साइन सेलेक्ट किया और ये अपलोड कर दिया, ओपन कर दिया। और यहाँ पे रहा पेरेंट का फोटो, पेरेंट का फोटो नहीं, पेरेंट का साइन, तो मैंने ये साइन सेलेक्ट किया और अपलोड कर दिया। तो ये सारी चीज़ें मैंने भर भर ली, बिल्कुल केयरफुली सब चीज़ भर लिया है मैंने, और फोटो और साइन सब कुछ अपलोड कर लिया है। लास्ट में आपसे ये पूछा जाएगा, पूछा क्या जाएगा, मतलब लास्ट में आपको ये बटन दिखेगा सेव एंड प्रीव्यू, मतलब सेव कीजिए, please select the date of birth. अच्छा, डेट ऑफ बर्थ भूल गया हूँ मैं, ठीक है, तो डेट ऑफ बर्थ भाई जरूरी है, तो डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं। Date of birth let suppose मैं यहाँ क्या डालूँ, दो हज़ार दस डाल देता हूँ, दो हज़ार दस एक जनवरी दो हज़ार दस। जस्ट मैं डेमो फॉर्म भर रहा हूँ इसलिए ऐसे ही मैंने भर दिया एक जनवरी दो हज़ार दस, ठीक है। क्योंकि ये जो डेट ऑफ बर्थ के लिए प्रिस्क्राइब क्राइटेरिया है ना उसके बीच में पड़ता है, तो डेट ऑफ बर्थ मतलब ठीक ठाक है। और उसके बाद से सेव एंड प्रीव्यू मैंने किया। अब यहाँ ये आ गया, देखो कि एक बार फिर से आपको प्रीव्यू दिखाया जाएगा कि भाई आप एक बार फिर से चेक कर लो कि the information furnished by you is correct, everything is correct. अगर कुछ भी गलती है तो फिर से आप यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आ रहा है, एडिट कर सकते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि सब कुछ सही सही भरा है तो आप फाइनल सब, सबमिट यहाँ पे कर सकते हो। ध्यान से देखना, इस चीज़ को अच्छे से देख लेना, इस चीज़ में गलती नहीं करनी है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि सारा कुछ सही है तो आप फाइनल सबमिट कर सकते हो। अच्छा, सबमिट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप नवोदय विद्यालय की तैयारी करना चाह रहे हैं क्लास सिक्स्थ के लिए, आपके भाई बहन करना चाह रहे हैं, खैर आप तो क्लास नाइन्थ के लिए फॉर्म भरना भर रहे हो, तो अगर आप क्लास आपके भाई बहन या फिर आपके दोस्त क्लास सिक्स की तैयारी कर रहे हैं, आपके परिवार में कोई क्लास सिक्स की तैयारी कर रहा है, तो हम लोग द्रोण स्कूल के अंदर नवोदय विद्यालय और sainik school दोनों की तैयारी करवाते हैं। ऑनलाइन बैचेस हमारे अभी चलाए जा रहे हैं, Navodaya alpha batch four, this is our last batch for Navodaya Vidyalaya entrance exam 2024, जो कि 10 जनवरी को होने वाला है और आपका एग्जाम फरवरी को होने वाला है। तो नवोदय विद्यालय से रिलेटेड हमारा ये बैच चल रहा है, द्रोण स्कूल ऑनलाइन ऐप है, उसको उसको आप डाउनलोड कर लेना, वहां से आप बैचेस बैचेस में Enroll कर पाओगे। sainik school के लिए सैनिक अल्फा बैच थ्री चल रहा है, इसमें वो सारी चीज़ें हम लोग प्रोवाइड करते हैं जो भी इन एंट्रेंस एग्जाम के लिए ज़रूरी है, जैसे वीडियो लेक्चर्स हम लोग प्रोवाइड करते हैं, एक्सरसाइज क्वेश्चन की पीडीएफ प्रोवाइड करते हैं, चैप्टर वाइज टेस्ट लेते हैं। और सबसे स्पेशल बात यह है, सबसे अच्छी बात यह है कि हम लोग एक टेलीग्राम स्पेशल ग्रुप बनाते हैं जिसमें आप अपने डाउट्स डिस्कस कर सकते हो। तो सैनिक के लिए अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो एक बार जरूर से द्रोण स्कूल का ऐप डाउनलोड कीजिए और विजिट कीजिए Courses को, एक बार एक्सप्लोर कीजिए, देखिए कि क्या क्या सारी चीज़ें फैसिलिटीज हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। अर्जुन बैच में आपको सारी चीज़ें एक साथ रिकॉर्डेड मिल जाती हैं, तो नवोदय विद्यालय के लिए अर्जुन बैच है, मॉडल पेपर की सीरीज है, मॉक टेस्ट की सीरीज है, तो ये सारी चीज़ें आपको द्रोण स्कूल के ऐप के अंदर मिल जाएंगी। किसी भी जानकारी के लिए आप हमें एडमिशन से रिलेटेड ध्यान रखिएगा कि अगर आपका फॉर्म से रिलेटेड कोई जानकारी है, फॉर्म से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, लेकिन एडमिशन से रिलेटेड कोई जानकारी है अगर आप बैचेस से रिलेटेड जानकारी लेना चाहते हैं तो this is our helpline number six two six zero three double eight three six one. You can always reach out to this number six two six zero three double eight three six one. WhatsApp या कॉल कुछ भी आप हमें कर सकते हैं, ठीक है। फिर अब जो है फाइनल अपने फॉर्म को हम सबमिट करते हैं। ये फाइनल सबमिट का बटन आ रहा है, यहाँ पे फाइनल सबमिट कर सकते हैं और यहाँ लिखा हुआ आ रहा है कि no change in the particulars will be made after the final submission. तो ठीक है भाई, हमने चेक कर लिया कि सारी चीज़ें ठीक है, तो ओके पर क्लिक कर दोगे और यहाँ से आपका फाइनल सबमिशन हो चुका है। अब देखो, एक तो पहली बात तो आप प्रिंट क्या बोलते हैं, स्क्रीनशॉट ले लो। दूसरी बात यह है कि यहाँ से आप अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रिंट कर लो, क्योंकि ये ज़रूरी है, ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है ये आपके बाद में काम आएगा। तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रिंट कर लो, ये एडमिट कार्ड निकालते वक्त काम आएगा। यहाँ देखो प्रिंट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से यहाँ पे क्लिक करके आप प्रिंट कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हो या फिर एज ए पीडीएफ सेव कर सकते हो, क्योंकि ये बाद में काम आएगा। जब आप एडमिट कार्ड निकालोगे तो, तो उस समय काम आएगा, एडमिशन के टाइम भी काम आ सकता है। तो इसको प्रिंट करके रख लो, सहेज करके अच्छे से रख लो। उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब ये समझने के बाद आप अपना फॉर्म भर सकते हो। और एक चीज़ जो ये फोटो वगैरह रिसाइज करना था, इसका ट्यूटोरियल आप तमाम ट्यूटोरियल अवेलेबल हैं, तो आप देख सकते हो, यूट्यूब पर देख लो या फिर किसी वेबसाइट पर जा करके ये चीज़ आप कर सकते हो। फोटो को रिसाइज कर सकते हो, उस फॉर्मेट में चेंज कर सकते हो, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत यहीं आती है, ये फोटो को रिसाइज करने में, चेंज करने में, फॉर्मेट चेंज करने में, तो ये थोड़ा टाइम टेकिंग है। तो आप जा करके इसमें देख लेना अच्छे से सारी चीज़ें। और बाकी सब ठीक है, मुझे लगता है कि सब कुछ मैंने बता दिया है और आपको सारी चीज़ें समझ में आई हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ट्यूटोरियल में, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा, बहुत बहुत धन्यवाद।